नमस्कार, आप देख रहे हैं MoneyManch. दोस्तों, आज मैं फिर से हाजिर हूं एक बिल्कुल नई इन्वेस्टमेंट जानकारी के साथ। आज हम बात करेंगे SBI mutual fund की एक शानदार स्कीम के बारे में, जहां हम SIP के थ्रू हर महीने थोड़ा थोड़ा पैसा इन्वेस्ट करके एक बड़ा फंड तैयार कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं SBI mutual fund की इस स्कीम के बारे में और उसके बाद हम इसे कैलकुलेट भी करेंगे कैसे आप रोजाना सौ रुपये बचाकर नौ करोड़ रुपए तक का फंड तैयार कर सकते हैं। इस स्कीम का नाम है SBI technology opportunities fund direct plan. यह एक सेक्टरल टेक्नोलॉजी फंड है जो IT sector की कंपनियों के स्टॉक्स में पैसे इन्वेस्ट करता है। जब से ये स्कीम स्टार्ट हुई है, यानी जनवरी 2013 से लेकर अब तक, इस स्कीम ने काफी अच्छे रिटर्न्स दिए हैं। अगर किसी ने इस स्कीम में पाँच साल पहले एक लाख रुपए इन्वेस्ट किए थे तो वो आज तीन लाख सोलह हजार हो गए हैं। वहीं पर अगर किसी ने इस फंड में पाँच साल पहले तीन हजार की मंथली SIP स्टार्ट की होती तो वो आज तीन लाख इकतालीस हजार रुपये हो गए होते। इसलिए अगर आप हर महीने थोड़ा थोड़ा पैसा इन्वेस्ट करके लॉन्ग टर्म में एक बड़ा फंड तैयार करने के बारे में सोच रहे हैं तो SBI technology opportunities fund एक अच्छा इन्वेस्टमेंट ऑप्शन हो सकती है। लेकिन दोस्तों, सेक्टरल म्यूचुअल फंड्स में रिस्क बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए इन फंड्स में आपको अपनी रिस्क प्रोफाइल देखकर ही निवेश करना चाहिए। दोस्तों, अगर बात करें इस फंड की होल्डिंग्स की, तो इस फंड की टॉप होल्डिंग्स है Infosys, Tata Consultancy Services, Bharti Airtel, Netflix, Nvidia, Microsoft, HCL Technologies, Wipro, Tech Mahindra आदि। यानी इस फंड ने इन कंपनीज के शेयर्स में अपना पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है। दोस्तों, अगर हम इस स्कीम के रिटर्न की बात करें तो इस स्कीम का ऑल टाइम रिटर्न इक्कीस दशमलव सात शून्य प्रतिशत का है और इस स्कीम का पाँच साल का सीएजीआर रिटर्न पच्चीस दशमलव आठ सात प्रतिशत का है। अगर हम पिछले तीन साल का रिटर्न देखें तो पिछले तीन साल में इस स्कीम ने इकतीस दशमलव सात आठ प्रतिशत रिटर्न दिया है और पिछले एक साल की बात करें तो इस फंड ने नेगेटिव रिटर्न दिया है पाँच दशमलव एक छह प्रतिशत का। इस फंड में मिनिमम इन्वेस्टमेंट आप SIP के जरिए पाँच सौ रुपये और लमसम पाँच हजार रुपये कर सकते हैं, यानी आप इस स्कीम में पाँच सौ रुपये के छोटे से अमाउंट से इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है, आप जितना चाहे उतना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। इस फंड का एनएवी अभी एक सौ साठ दशमलव पाँच एक रुपये चल रहा है। इस स्कीम का फंड साइज दो हज़ार सात सौ सत्ताईस करोड़ रुपए का है। इसका एक्सपेंस रेशियो है शून्य दशमलव नौ शून्य प्रतिशत का। ये तो बात हुई इस स्कीम की डिटेल्स की। दोस्तों, आगे इस वीडियो में हम कैलकुलेट करके देखते हैं कि अगर आप इस स्कीम में सौ रुपये रोजाना यानी तीन हजार रुपये महीना से SIP शुरू करते हैं तो आपको कितने साल में कितना पैसा मिलेगा। यहाँ पर हमने रिटर्न माना है इक्कीस प्रतिशत का, जो कि इस स्कीम का ऑल टाइम रिटर्न है। दोस्तों, यहाँ पर आपको एक बात याद रखनी चाहिए कि म्यूचुअल फंड में रिटर्न्स की कोई गारंटी नहीं होती है। यहाँ पर हम इक्कीस प्रतिशत का रिटर्न सिर्फ कैलकुलेशंस के लिए मानकर चल रहे हैं और आने वाले टाइम में ये इक्कीस प्रतिशत से कम या ज्यादा हो सकता है।
अगर आप इस तीन हजार रुपये की मंथली SIP को पाँच साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है इक्कीस प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा एक लाख उनतालीस हजार पाँच सौ इक्कीस रुपये का। एक लाख अस्सी हजार रुपये आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी वो तीन लाख उन्नीस हजार पाँच सौ इक्कीस रुपये की होगी। अगर आप इस SIP को दस साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है इक्कीस प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा आठ लाख चौंसठ हजार तीन सौ छियालीस रुपये का। तीन लाख साठ हजार रुपये आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी वो बारह लाख चौबीस हजार तीन सौ छियालीस रुपये की होगी। अगर आप इस SIP को बीस साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है इक्कीस प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा एक करोड़ रुपए का। सात लाख बीस हजार रुपये आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी वो एक दशमलव एक करोड़ रुपए की होगी। अगर आप इस SIP को तीस साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है इक्कीस प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा आठ दशमलव आठ सात करोड़ रुपए का। दस लाख अस्सी हजार रुपये आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी वो आठ दशमलव नौ आठ करोड़ रुपए की होगी। इस प्रकार आप SBI mutual fund की इस स्कीम के अंदर सौ रुपये रोजाना यानी तीन हजार रुपये महीना से SIP शुरू करके तीस साल में दस लाख अस्सी हजार रुपये जमा करके नौ करोड़ रुपए तक का फंड तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, आप अपने इन्वेस्टमेंट होराइजन के हिसाब से इस टाइम पीरियड को कम या ज़्यादा करके इसे अपने आप कैलकुलेट करके देख सकते हैं। SIP कैलकुलेटर का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों, यह इस फंड में निवेश की सलाह नहीं है। म्यूचुअल फंड में निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन है, इसलिए निवेश से पहले अपने एडवाइजर से परामर्श कर ले। दोस्तों, म्यूचुअल फंड में निवेश करने के तीन तरीके होते हैं। पहला फंड कंपनी की वेबसाइट, दूसरा ब्रोकर के थ्रू और तीसरा घर बैठे मोबाइल ऐप के द्वारा। अगर आप मोबाइल ऐप के जरिए निवेश करना चाहते हैं तो Upstox का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, उस पर क्लिक करके आप अपना Demat Account ओपन करके डायरेक्ट इन्वेस्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।